इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सिर्टर एमुलेटर की सेडिंग को for best fps and gameplay इसके लिए हमारे पास quad core processor और 4GB RAM होना चाहिए 4 core का processor और 4GB RAM तो देखते हैं सिर्टर एमुलेटर की सेडिंग को सबसे पहले सिट्रा एमुलेटर में गेम को स्टार्ट करने के बाद उसके Conference ुग में जरनल टैब में आएंगे जरनल टैब में एमुलेशन सेडिंग्स स्पीड में 200% यूज एक्स्टरनल स्पीड भी कर सकते हैं अगर स्पीड लो है तो system, system settings, cpu clock speed 100%, graphic settings, native 400 x 240, 3d mode off, screen layout side by side, large screen, single screen, settings, just suitable, state screen uprise, color change, audio settings, volume, recording and auto, control settings, buttons, ये है, control में ज्वाद सलेक्टेड है, तो face buttons के लिए, button 0, 1, 2, 3, circle pad, shoulder buttons, directional pad, और miscellaneous buttons, start and select के लिए, तो ये है Tramulator की settings, best gameplay और fps के लिए, तो आप gameplay देख लेते हैं, कि कितने fps मिल ला है, fps 40 fps, 33, 29, 26, तो average 25 और अबोब मिल ला है, 25 के अबोब fps, प्लेएबल fps है, 36, 35, तो 30 तो 40 fps मिल ला है, और गेंपले भी काफी स्मूध है, धूजिए स्मूध है, तो ये है सब्सदूर्श मिल लादी मेंपल चानलो लादी के लिए, तो ये है, scشा in एमुलेटर का configuration settings मिलते हैं नक्स्ट वीडियो में